गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, ये हमारी वीडियो होगी कैटायन के आइडेंटिफिकेशन के ऊपर अपने सॉल्ट में। इसके पहले वाली वीडियो में हमने डिस्कस किया है कि किसी सॉल्ट में मिले हुए एनायन को हम कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, और आज की हमारी वीडियो होगी कि हम किसी सॉल्ट में मिले हुए कैटायन को कैसे आइडेंटिफाई करते हैं। अगर आपने इसके पहले वाले वीडियो को नहीं देखा है तो उसे देख लीजिएगा, उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे डाल दूँगा। और ये ज़रूरी होता है कि हम पहले किसी सॉल्ट में एनायन को कैसे डिटेक्ट कर, कैसे आइडेंटिफाई करते हैं। सबसे पहले हम एनायन को ही आइडेंटिफाई करते हैं, उसके बाद हम कैटायन को आइडेंटिफाई करते हैं। तो आप ज़रूर से पहले एनायन वाली वीडियो को देख लीजिएगा, उसके बाद ही कैटायन की वीडियो पे ये वाली वीडियो को देखिएगा। तो एक चीज़ पहले क्लियर कर दूं कि ये वीडियो थोड़ी लंबी होने वाली है, क्योंकि कुछ चीज़ें होती हैं जो कि बड़ी ही होती हैं और हमें उसे समझना होता है। क्योंकि ये आपको पता है कि आपके और पूरे practical में सबसे लंबा प्रोसीजर केवल और इनऑर्गेनिक chemistry का ही होता है। इस वजह से हम अगर इसकी कोई भी शॉर्ट ट्रिक बना के या फिर इसको छोटा मोटा करके आपको दे दें तो वो चीज़ केवल आपके आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा नहीं कर पाएगी। वो आपको छोटी ट्रिक रहेगी। अगर आपको छोटा कुछ देंगे, छोटा इसमें से एकदम इसको छोटी ट्रिक बना के आपको दे दें तो आप उसी तरह एग्ज़ाम में छोटा नंबर भी पाएंगे, ज़्यादा नंबर भी आपको नहीं मिलेगा। तो कुछ चीज़ें लॉन्ग होती हैं और हमें उसी तरह समझनी होती हैं। आप इसका अपने, आप इस वीडियो के देख के इसका फ्लो चार्ट एक बना सकते हैं कि कैसे इसको हम एक, एक जगह पे इसको कैसे एक पेज में पूरा एडजस्ट कर लें, बट थोड़ा लॉन्ग मेथड, मेथड होता है इसका, तो वो हमें समझना होता है। तो चलिए आज अपना सेकंड रेडिकल कैटायन को हम आइडेंटिफाई कैसे करते हैं salt analysis में, उसको हम देखते हैं। तो let's see, हमें ये पता ही है किसी सॉल्ट के दो पार्ट होते हैं। एक पार्ट होता है एनायन रेडिकल, यानी माइनस जिस पे होता है उसे एनायन कहते हैं, उसे एसिडिक रेडिकल कहा जाता है। और सेकंड होता है कैटायन, यानी प्लस चार्ज जिस पे होता है उसे basic, basic रेडिकल कहा जाता है। अब एनायन को जैसे आपने देखा कि इसके पहले वीडियो में कि एनायन को भी तीन ग्रुप में फर्दर डिवाइड किया गया, dilute H two S O four, concentrate H two S O four and independent radicals. यानी हम अपने एनायन को तीन ग्रुप में डिवाइड कर देते हैं और उसके बाद तीनों में हम सीरियल, सीरियल वाइज टेस्ट करते हैं और उससे हमारा एनायन डिटेक्ट हो जाता है। अब हम कैटायन को देखते हैं। कैटायन को भी फर्दर ग्रुप्स में डिवाइड किया गया है, उसे हम देखते हैं। ये देखिए, कैटायन को फर्दर ज़ीरो से लेके सिक्स ग्रुप तक डिवाइड किया गया है। और ये आप क्लियर कर दें कि जैसे आपने एनायन में सीरियल वाइज सारे टेस्ट करने हैं, उसी तरह आपको कैटायन में भी सीरियल से सारे टेस्ट को करने होते हैं। अगर आपका ratio one is to one का दिया जाता है, मतलब कि आपके ऑर्गेनिक कंपाउंड में आपका रेशियो दिया हुआ है वन इस टू वन, मतलब कि आपका उस ऑर्गेनिक कंपाउंड में एक कैटायन और एक एनायन होगा, तो आपको इसमें क्या करना है कि आपको जिस जगह पे आपको ऐसा लगे या फिर आइडेंटिफाई हो जाए, आपको उस जगह पे रुक जाना है। बट अगर आपका कैटायन में और ऑर्गेनिक कंपाउंड में टू इस टू टू और थ्री इस टू थ्री का रेशियो दिया हुआ है तो आपको सारे टेस्ट करने होते हैं। तो let's see क्या होता है। ये काफ़ी लंबी चार्ट होगी, बट मैं आपको एकदम सिंपल वे में समझा दूंगा। देखिए ग्रुप जीरो क्या होता है। ग्रुप जीरो में आपका N H three, N H four plus यानी अमोनियम आयन आपका प्रेजेंट होता है। ग्रुप वन में पी बी टू प्लस यानी आपका लेड प्रेजेंट होता है। ग्रुप टू ए में पी बी टू प्लस और कॉपर। अगर आपका यहाँ पे ग्रुप वन में लेड आपका नहीं मिलता है तो आपको वो टू ए में मिल जाएगा lead, P B two plus and C U copper. और उसके बाद ग्रुप टू को, ग्रुप टू को दो भाग में डिवाइड किया गया है, group two A and group two B. Group two A में आपका P B two plus C U होता है एंड ग्रुप टू में आपका arsenic A H three plus होता है। एंड ग्रुप आपका फोर में, ग्रुप थ्री में एफ ई थ्री प्लस आपका आयरन प्रेजेंट होता है, आयरन आयन एंड आपका A L three plus, aluminium, C O two plus cobalt and N I two plus nickel, M N two plus manganese, Z N two plus zinc. Group five में आपका बी ए टू प्लस का आप आइडेंटिफिकेशन करेंगे, एस आर टू प्लस यानी स्ट्रॉन्शियम का करेंगे, सी ए टू प्लस कैल्शियम का करेंगे एंड लास्ट ग्रुप सिक्स में आपका मैग्नीशियम आयन का आप आइडेंटिफिकेशन करते हैं। अब हम आप देखेंगे कि कैसे हम हर एक ग्रुप में ग्रुप जीरो से स्टार्ट करके सारे ग्रुप में कैसे कैसे हम क्या प्रोसीजर होता है आइडेंटिफाई करने का किसी भी आयन को, उसे हम देखते हैं। Let's move group G, group, group zero. इसमें आपका जैसे कि पता है कि एन एच फोर प्लस यानी अमोनिया आपका प्रेजेंट होता है, अमोनिया आयन, आयन। तो इसमें हम क्या करेंगे कि हम देखिए एक चीज़ होती है ज़ीरो, आपकी एक चीज़ में होती है कि आपको एक ओरिजिनल सॉल्यूशन बनाना पड़ता है। किसी भी आप टेस्ट करेंगे तो आपको सबसे पहले किसी भी आप कैटायन का अगर टेस्ट करेंगे तो आपको एक ओरिजिनल सॉल्यूशन बनाना पड़ता है, जो कि आपका पिंच ऑफ सॉल्ट एंड उसमें डिस्टिल वाटर जो आपके लैब में ईजिली अवेलेबल होता है उसको यूज़ करके बनाया जाता है।
और आपको मैंने बताया था कि लैब में या फिर आपके प्रैक्टिकल्स में जो आपके कलर सॉल्ट्स होते हैं, उन्हें अवॉइड किया जाता है क्योंकि उनका जो कलर्स होता है, आप ईज़िली बता देंगे उसको डिटेक्ट करके। इसलिए कलरफुल सॉल्ट को अवॉइड किया जाता है। इसलिए आप देखिए ज़ीरो और आपका ओरिजिनल सॉल्यूशन क्या हो गया? Zero point five M zero point five gram आप अपना सॉल्ट ले लीजिए और उसमें डिस्टिल वाटर को मिला लेंगे तो आपका ओरिजिनल सॉल्यूशन ओरिजिनल सॉल्ट हो जाता है। तो आप देखिए, यहाँ पे अमोनिया प्रेजेंट है। अमोनिया का आप आइडेंटिफिकेशन कर रहे हैं तो आप सॉल्ट लेंगे, यानी ओरिजिनल सॉल्ट अपना ओरिजिनल सॉल्यूशन वाला सॉल्ट लेंगे और उसमें N A O H sodium hydroxide आप मिलाएँगे तो उसमें अमोनिया की गैस निकलती है। तो आप अगर उसमें देखेंगे, आप अगर अमोनिया की गैस आपकी निकल रही है तो आप उसके, ये आपके प्रीलिमिनरी टेस्ट होते हैं जिससे कि आपको ईजिली आप कुछ, आप जैसे सेवेंटी परसेंट तक आप पहुँच जाते हैं प्रीलिमिनरी टेस्ट से कि आपके उस ऑर्गेनिक उस आपके सॉल्ट में कौन सा आयन प्रेजेंट हो सकता है। उसे हम प्रीलिमिनरी टेस्ट कहते हैं। प्रीलिमिनरी टेस्ट आपका एक ऐसा टेस्ट होता है जिससे आप कुछ की, आप एक आइडिया लगा सकते हैं कि आपके उस मिक्सचर में, उस सॉल्ट में कौन सा आयन प्रेजेंट हो सकता है। तो तो हम देखते हैं, अगर आपकी अमोनिया गैस आ रही है तो आप उसके कंफर्मेटरी टेस्ट पे चले जाएँगे। अगर मैं इसमें कंफर्मेटरी टेस्ट लिखता तो ये वीडियो और भी बड़ी हो जाती। तो जिस जिस ग्रुप का कंफर्मेटरी टेस्ट छोटा है, मैंने उसे लिखा हुआ है और जिसका थोड़ा बड़ा है तो आप उसे गूगल पे देख सकते हैं और या आप या फिर अपने प्रैक्टिकल बुक में भी देख सकते हैं, वहाँ पे ईजिली मिल जाएगा आपको। तो आप वहाँ से कंफर्मेटरी टेस्ट लगा के अपने सॉल्ट को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। Let's see, अगर आपको ग्रुप ज़ीरो में एन ए एच डालने पे सॉल्ट ओरिजिनल सॉल्यूशन के साथ अगर अमोनिया गैस नहीं निकलती है तो आप मूव ऑन कर जाएँगे ग्रुप वन पे, क्योंकि आपका यहाँ पे अमोनिया गैस आपको नहीं मिली है। तो अगर आप ग्रुप ग्रुप वन में जाएँगे तो यहाँ पे प्रेजेंट होता है lead P B two plus. तो यहाँ पे इसका लेड का प्रीलिमिनरी टेस्ट क्या होता है कि सॉल्ट आप लेंगे। सॉल्ट का मतलब यहाँ पे है ओरिजिनल सॉल्यूशन, ये बात आप ध्यान रखिएगा। Salt plus dilute H C L डालेंगे आप उसमें। अगर आपको वाइट पीपीटी मिलता है तो लेड में भी प्रेजेंट, तो आप go to the confirmatory test. C T का मतलब सी डॉट टी का मतलब कंफर्मेटरी टेस्ट। तो आप कंफर्मेटरी टेस्ट पे चले जाएँगे एंड आप क्या करेंगे, अगर आपको वाइट वाइट पीपीटी मिल चुका है तो वाइट पीपीटी में आप ऐड करेंगे टेन से twelve M L water, then उसे बॉयल कर देंगे। और बॉयल करने पे आप उसमें कंफर्मेटरी टेस्ट के लिए पोटेशियम आयोडाइड यानी के आई सॉल्यूशन को ऐड करेंगे। अगर आपका येलो पीपीटी आता है तो वहाँ पे क्या, वहाँ पे आपका लेड प्रेजेंट होगा, या फिर ऐड आप K two C R O four यानी पोटेशियम क्रोमेट का सॉल्यूशन ऐड करेंगे तो आपका येलो पीपीटी आएगा, तो लेड वहाँ पे प्रेजेंट होगा।
देन अगर आपका यहाँ पे भी लेड नहीं मिलता है तो आपने देखा यहाँ पे कि लेड दो ग्रुप में प्रेजेंट होता है, एक आपका ग्रुप वन में एंड ग्रुप टू ए में भी प्रेजेंट होता है। तो अगर आपका यहाँ पे नहीं मिलेगा लेड तो आपको वो ग्रुप टू ए में मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पे भी लेड प्रेजेंट होता है। और देन यहाँ पे कॉपर टू प्लस भी मिल जाएगा, क्योंकि कॉपर टू प्लस जो होता है ये आपका कलरफुल सॉल्ट होता है, तो ये आपका प्रैक्टिकल में अवॉइड किया जाता है। एंड इसीलिए मैंने इसे यहाँ पे लिखा नहीं है, तो यहाँ पे आप पी बी टू प्लस का देख लीजिए, वहाँ पे आपका आइडेंटिफाई नहीं हुआ तो यहाँ पे आइडेंटिफाई हो जाएगा। आप अपने सॉल्ट को लीजिए ओरिजिनल सॉल्यूशन, उसमें डाइल्यूट से मिलाएंगे और फिर उसे further H two S gas से पास अगर करवाएंगे तो वहाँ पे आपको ब्लैक पीपीटी मिल जाएगा। ब्लैक पीपीटी आपका आइडेंटिफाई इंडिकेट करेगा कि वहाँ पे लेड प्रेजेंट होगा। देन अगर आपको यहाँ पे भी आपका नहीं मिलता है, यहाँ पे भी आपको अगर लेड नहीं मिलेगा, मतलब कि आइडेंटिफाई अगर आपको नहीं हुआ कि ब्लैक पीपीटी नहीं आया आपका, तो आप ग्रुप टू बी में पहुँच जाएंगे। ये ग्रुप टू ए था, ये ग्रुप टू बी है। यहाँ पे आपका आर्सेनिक प्रेजेंट होता है। सेम प्रोसीजर रहेगा आपका एज ग्रुप टू ए, यानी आपका जैसे यहाँ पे सॉल्ट लिया था आपने डाइल्यूट एच सी एल मिलाया था, एच टू एस गैस से पास करवाया था, उसी तरह यहाँ पे भी आप पास करवाएंगे। लिखा हुआ है same procedure as group two A, but find आप क्या करेंगे, यहाँ पे आपको ब्लैक पीपीटी फाइंड हुआ था और यहाँ पे आपको क्या फाइंड होगा, yellow PPT in arsenic case. आपको आर्सेनिक के केस में आर्सेनिक भी आपको ग्रुप में सिक्सटी परसेंट चांस है कि नहीं मिलता है, सेवेंटी परसेंट चांस है कि आपको आर्सेनिक भी नहीं मिलता, क्योंकि ये थोड़ा हार्ड हार्डस आयन होता है। देन आप देखेंगे अगर आपको यहाँ पे आर्सेनिक नहीं मिलता है तो आप मूव कर जाएंगे ग्रुप थ्री, ग्रुप थ्री में, ग्रुप थ्री में जहाँ पे आपका एफ ए थ्री प्लस यानी आपका आयरन प्रेजेंट होता है, aluminium three plus aluminium present होता है। अगर आपको यहाँ पे आर्सेनिक नहीं मिला तो आप फिर ग्रुप थ्री में आ जाएंगे। इसका प्रीलिमिनरी टेस्ट होता है zero point five M, M L आप अपना ओरिजिनल सॉल्यूशन लेंगे, उसमें आप कॉन्सेंट्रेट एच एन ओ थ्री यानी नाइट्रिक एसिड को मिलाएंगे, देन उसे आप बॉयल करेंगे, फिर आप उसमें solid N H four C L की क्रिस्टल यानी अमोनियम क्लोराइड को इंक्लूड करेंगे एंड फिर आप उसे बॉयल करेंगे। बॉयल आप करेंगे, उसके बाद कूल कर देंगे आप टैप वाटर में, या तो आप अपनी टेस्ट ट्यूब ले जाकर उसको कूल कर दीजिए, या फिर आप उसके ऊपर टैप वाटर टेस्ट ट्यूब के ऊपर उसकी बॉटम पे आप गिराइए तो कूल हो जाएगा। अब आप उसमें excess N H four O H ammonium hydroxide यानी बहुत सारा आप उसमें अमोनियम हाइड्रोक्साइड डाल देंगे। आपको यहाँ पे दो केस मिलेंगे, या तो आपको रेडिश ब्राउन पीपीटी मिलेगी जो आपका आयरन को इंडिकेट करेगी, या तो आपको वाइट पीपीटी मिलेगी जो कि आपको एल्यूमिनियम को इंडिकेट करेगी।
F E three plus iron, इसका भी क्या कहते हैं, कलरफुल सॉल्ट होता है, इसे भी अवॉइड किया जाता है। तो मैंने यहाँ पे इसका एल्युमिनियम का कंफर्मेटिव टेस्ट यहाँ पे लिख दिया है। अगर आपको वाइट पीपीटी मिलता है यहाँ पे ग्रुप थ्री में जब आप टेस्ट करेंगे आपको एल्युमिनियम थ्री प्लस मिलता है, तो आप उसे ग्रुप थ्री को वाइट पीपीटी को आप डिज़ोल्व करेंगे। डिज़ोल्व आपको जो डिज़ोल्व वाइट मतलब जो आपको वाइट पीपीटी मिली हुई है, आप उसको एच सी एल एसिड में dissolve white PPT in H C L acid, hydrochloric acid में आप उसे डिज़ोल्व करेंगे, plus two drop blue litmus solution, आप उसमें ब्लू लिटमस सॉल्यूशन की कितनी ड्रॉप, टू ड्रॉप डालेंगे। एन एच फोर, उसमें फिर आप N H four O H ammonium hydroxide की ड्रॉप ऐड करेंगे, आपको ब्लू कलर और blue PPT floating in colourless solution, आपके कलरलेस सॉल्यूशन में ब्लू कलर हो जाएगा या फिर आपको ब्लू पीपीटी फ्लोट करते हुए आपको तैरती हुई उसमें नज़र आएगी, तो आपका यहाँ पे एल्युमिनियम थ्री प्लस प्रेजेंट होगा। अगर आपको यहाँ पर भी एल्युमिनियम नहीं मिलता है तो आप क्या करेंगे, अगर आपको यहाँ पे भी एल्युमिनियम नहीं मिलता है, मतलब यहाँ पे भी आपको नहीं मिला एल्युमिनियम है, तो आप ग्रुप फोर में प्रोसीड कर जाएंगे। अब ग्रुप, ग्रुप फोर में आपका होता है C O two plus cobalt, N I nickel, M N two plus manganese and Z N two plus zinc. इसमें भी आप क्या करेंगे, zero point two, zero point अपनी टेस्ट ट्यूब को लेंगे, उसे धो देंगे and zero point five M L original solution लेंगे, उसमें concentrate H N O three nitric acid मिलाएंगे, प्लस उसको फिर बॉयल करेंगे आप, फिर उसमें solid N H four O H की क्रिस्टल मिलाएंगे अमोनियम क्लोराइड के, देन उसे बॉयल करेंगे और फिर उसे टैप वाटर में कूल करेंगे। फिर से आप इस सेम प्रोसीजर है ग्रुप थ्री की तरफ, एक्सेस ऑफ अमोनियम हाइड्रोक्साइड को लेंगे और इसमें एच टू एस गैस को पास करवाएंगे। अगर इसमें आपको फर्दर फोर केस अपीयर्स होते हैं, जिसमें अगर आपको डल वाइट पीपीटी यानी आपको एकदम हल्की सी डल वाइट पीपीटी आपको मिलती है तो वहाँ पे क्या प्रेजेंट हो सकता है, जिंक। अगर आपको वहाँ पे purple deep violet colour appear होता है तो वहाँ पे आपका प्रेजेंट हो सकता है कोबाल्ट टू प्लस। एंड अगर आपको वहाँ पे ग्रीनिश कलर की ग्रीनिश कलर आपको हल्का मिले तो वहाँ पे निकल प्रेजेंट हो सकता है। एंड देन आपको बफ रेड, बफ रेड मतलब आपका जैसे आपको आपने देखा होगा फ्लैश, फ्लैश यानी मांस के टुकड़े को आपने देखा होगा वहाँ पे बफ रेड कलर का वो होता है, तो अगर आपको उस तरह का आपको कलर दिखता है तो वहाँ पे क्या प्रेजेंट होगा, मैग्नीज प्रेजेंट होगा। देन अगर आपको यहाँ पे भी ये सब चीज़ें नहीं मिलती हैं, आपको ये कलर जैसे दिए हुए हैं, जैसे पीपीटी दी हुई है, यहाँ पे भी आपको नहीं मिलती है, तो आप फिर प्रोसीड कर जाएंगे इसके अगले ग्रुप पे जो कि है ग्रुप फाइव, जहाँ पे प्रेजेंट होता है B A two plus, S R two plus and calcium two plus, calcium ion.
आप एक बार ध्यान रखिएगा कि जिस जगह पे आपको, अगर आपका सॉल्ट में वन इस टू वन का रेशियो है, मतलब कि वन वन आपका एनायन एंड वन कैटायन है, तो आपको जिस जगह पे इस तरह का अपीयर्स हो जाएगा आप उसी जगह पे रुक जाएंगे। जिस जगह पे आपको इस तरह का कलर या फिर जो उसका मेन कलर दिख रहा है जिस ग्रुप में, अगर उस तरह की दिखेगा आप वहाँ पे रुक जाएंगे। बट अगर टू इस टू टू और थ्री इस टू थ्री का रेशियो है तो आपको आगे ही बढ़ते रहना पड़ेगा और आपको सारे टेस्ट कंप्लीट करने होंगे। तो आते हैं अपने टॉपिक पे। ग्रुप फाइव का आप टेस्ट करने जा रहे हैं तो आप अपनी टेस्ट ट्यूब को वॉश कर लेंगे, उसमें आप zero point five M L फिर ओरिजिनल सॉल्यूशन लेंगे, ammonium chloride N H four C L आप उसमें मिलाएंगे, ऐड करेंगे, उसे बॉयल करेंगे, देन उसे कूल करेंगे। फिर आप उसमें N H four O H यानी अमोनियम हाइड्रोक्साइड को मिलाएंगे, प्लस उसमें एन एच फोर का होल ट्वाइस सी ओ थ्री यानी अमोनियम कार्बोनेट आप मिलाएंगे। अगर और आपको यहाँ पे अगर वाइट पीपीटी मिलती है, आपको यहाँ पे वाइट पीपीटी ही मिलेगी अगर वहाँ पे ये तीनों प्रेजेंट होंगे, तो आप उसमें डाइल्यूट एसिटिक एसिड मिलाएंगे और उसको फर्दर थ्री पार्ट्स में आप उसको डिवाइड कर देंगे, क्योंकि ये काफ़ी इंटरेस्टिंग केस होता है, इसको ध्यान से देखिएगा। ये आपको प्रोसीजर समझ में आ गया होगा। ज़ीरो पॉइंट फाइव एम एल आप ओरिजिनल सॉल्यूशन अमोनियम क्लोराइड लेंगे, बॉयल करेंगे उसे, देन टैप वाटर में कूल कर देंगे, अमोनियम हाइड्रोक्साइड लेंगे और उसमें अमोनियम कार्बोनेट को आप डालेंगे। आपको इसमें वाइट पीपीटी मिलेगी अगर ये केस हुआ तो। उसमें आप डाइल्यूट एसिटिक एसिड डालेंगे इन तीनों को तीनों को अलग से आइडेंटिफाई करने के लिए कि इन तीनों में से भी कौन है। तो आप डाइल्यूट एसिटिक एसिड डालने के बाद उसे तीन टेस्ट ट्यूब में डिवाइड कर लेंगे। पहला बी ए टू प्लस, इनका कन्फर्मेटरी टेस्ट छोटा था तो मैंने इसी में लिख दिया है। बी ए टू प्लस आप अगर आपका होगा टेस्ट ट्यूब में तो आप उसमें पोटेशियम क्रोमेट डालते ही, ड्रॉप डालते ही येलो पीपीटी दे देगा। अगर आपका वहाँ पे स्ट्रॉन्शियम दूसरे टेस्ट ट्यूब में प्रेजेंट होगा तो आपको अमोनियम सल्फेट डालते ही वाइट पीपीटी दे देगा। एंड देन अगर आपका वहाँ पे कैल्शियम प्रेजेंट हुआ तो आप उसका गूगल से कंफर्मेटिव टेस्ट देख लीजिएगा या फिर अपनी बुक्स में से भी देख लीजिएगा, क्योंकि इसका प्रोसीजर लंबा था, वीडियो लंबी हो जाती तो मैंने इसका लिखना चालू किया था, बट इसका कंफर्मेटिव टेस्ट काफ़ी लॉन्ग था तो मैंने उसे नहीं लिखा था। आप इसका वो आप इसका वो भी फ्लेम टेस्ट भी कर सकते हैं कि आप इसे थोड़ा पिंच ऑफ सॉल्ट लेके, मतलब कि पिंच ऑफ सॉल्यूशन लेके आप उसे फ्लेम पे थोड़ा सा आप अगर उसको जलाएंगे तो वो एक कलर देता है, तो आप वो उसको कंफर्मेटिव टेस्ट को भी लिख सकते हैं, यहाँ पे प्रोसीड उसको भी आप कर सकते हैं। देन अगर आपका ये भी यहाँ पे नहीं मिलता येलो पीपीटी, अगर आपका मिल गया तो आप उसी जगह पे रुक जाएंगे, बट अगर येलो पीपीटी आपका नहीं मिला, वाइट पीपीटी भी आपका नहीं मिला, तो आप अपने लास्ट ग्रुप की तरफ यानी ग्रुप सिक्स पे आप जाएंगे। देखते हैं group six. Then this is the group six and इसमें प्रेजेंट होता है एम जी टू प्लस यानी आपका मैग्नीशियम। एंड अब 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 आपका ये एक लास्ट ग्रुप होता है, तो अगर आपका अभी तक का कोई टेस्ट नहीं आया है तो हंड्रेड परसेंट कन्फर्म होता है कि आपका मैग्नीज प्रेजेंट होगा लास्ट ग्रुप में, क्योंकि ये लास्ट ही ग्रुप बचा हुआ है आपके पास, इसके पहले आपका आइडेंटिफाई नहीं हो पाया है। तो इसमें आप क्या करेंगे, zero point five M L original solution लेंगे, उसमें N H four C L यानी अमोनियम क्लोराइड को आप मिलाएंगे एंड then उसमें N H four O H ammonium hydroxide को भी मिलाएंगे, प्लस अमोनियम फास्फेट सॉल्यूशन को आप डालेंगे उसमें। और अगर आपका वाइट पीपीटी आता है तो आपका वहाँ पे मैग्नीज प्रेजेंट होगा। आप इसके कंफर्मेटरी टेस्ट की ओर प्रोसीड कर जाएंगे एंड आपका यहाँ पे मैग्नीज मैग्नीशियम प्रेजेंट होगा। ये रहा आपका पूरा कैटायन, कैसे आप इसे किसी सॉल्ट में कैटायन आप डिस्कस करेंगे। एक बार मैं आपको पूरी समरी दे देता हूँ कि आप कैसे करेंगे पूरा अपना सॉल्ट एनालिसिस। तो आपका किसी भी सॉल्ट में, किसी भी सॉल्ट में या तो एनायन प्रेजेंट होता है या तो सॉरी या तो क्या आपका किसी भी सॉल्ट में एनायन प्रेजेंट होता है, कैटायन प्रेजेंट होता है। एनायन में फर्दर थ्री पार्ट्स होते हैं, डाइल्यूट का H two S O four and concentrate H two S O four and independent radicals. तो आप सबसे पहले dilute H two S O four dilute sulphuric acid का टेस्ट करेंगे। ये आपकी पहले वीडियो में डिस्कस हो चुका है, तो आप वहाँ से देख लीजिएगा, मैं यहाँ पे समरी दे दे रहा हूँ। फिर आप कॉन्सेंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर की ओर प्रोसीड कर जाएंगे, अगर वहाँ पे भी नहीं मिलेगा तो आप इंडिपेंडेंट रेडिकल्स की ओर प्रोसीड कर जाएंगे। एंड फर्दर कैटायंस में आपके ग्रुप सिक्स ग्रुप होते हैं, one two three four five six, six group होते हैं। अगर आपका one group, group zero, group zero से स्टार्ट होता है एंड अगर आप ग्रुप ज़ीरो में आपका आइडेंटिफाई नहीं होता तो आप ग्रुप टू में आ जाते हैं, ग्रुप टू में भी नहीं होता ग्रुप थ्री में, ग्रुप फोर में, ग्रुप फाइव में, ग्रुप सिक्स में एंड then group seven में। इस तरह आप आगे प्रोसीड करते जाते हैं एंड फाइनली आपका सॉल्ट एनालिसिस कंप्लीट हो जाता है अगर आपका इनमें से आपके रेडिकल्स अगर मिल जाते हैं तो। एंड ये प्रोसीजर से आपको रेडिकल्स मिल ही जाते हैं। एंड I hope ये वीडियो आपको आपके लिए हेल्पफुल हुई होगी। आप इसकी खुद से अच्छे से इस वीडियो को देख के अगर एक बार में समझना आई हो दोबारा इसको देख के आप इसके अच्छे से एक फ्लो चार्ट बना सकते हैं जिससे आपको ईज़िली ये समझ में आ जाएगा।
आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा एंड अच्छे से आप इसकी नोट्स बना लीजिएगा। और एक बात और, आप इसके सभी कंफर्मेटरी टेस्ट को आप अपने गूगल से या फिर अपने बुक्स में, practical बुक्स में आप इसको लिख सकते हैं। मैंने आपके सभी के प्रीलिमिनरी टेस्ट और जो आपके छोटे-छोटे कंफर्मेटरी टेस्ट थे मैंने उसे लिख दिया था, आप भी उससे कर लीजिएगा। एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब दोनों कर, तीनों कर दीजिएगा। And good bye, take care.